आप देखिए कभी मौका मिलेगा कॉंग्रेस पार्टी को पार्लेमेंट में तो दिखाते हैं तो आप को मगरें ज़लक पिखती जाए मोका मिल जाए Sat你就 दिखा दें तो आप देखना हमारे पार्टी वाले जो होते हैं वो मुस्कुराते है हसी मज़ाग करते हैं आप देखना पार्लिमेंट पर देखना और जो बीजेपी आरे सेज वाले होते हैं वो नरेंदर मोदी जी ऐसे बैठते हैं और उनके पीछे लाइन लगे रहते हैं वो भी ऐसे बैठते हैं कि गलती से भी मुश्करान आ लें पतानी क्या हो जाएगा मोदी जी मार देंगे आरे सेस्वाले मतलब चड़ी पहना के लाठी पकड़ा देंगे कि मतलब उनको उनको जिन्दगी जीना नहीं आता है कि वो सब सब घर से बाली आते हैं मैंने एक दिर अपने कारे करता हो से पूचा देखिए आपने आप में से 100-200 लोग थे मैंने उनसे पूचा वह एक बात बताओ आप में से कितने लोग घर छोड़के भागे मैंने पूचा 110-120 लोग थे एक लड़के ने आत उठाया मैंने का अच्छा एक बात बता भागा था मगर वापिस आया क्या क्यों पापा और मेरे पापा और मा मुझसे प्यार करते हैं मुझे दर्द हुआ इसलिए मैं वापिस गया अब आप एक काम कीजिए किसी भी आरे से इसके कार्य करता से पूछ लीजिए कि सो का ग्रूप होगा तो इससे पूछ लेजिए वही आप एक बात बताओ आप में से कितने लोग घर छोड़के भागे सारे हाथ उठा देंगे कि यह सब आगे फिर पूछना भाईये वापिस कितने गए एक हाथ नहीं उठाएगा क्यों क्योंकि इनको पहले से नफरत इनके दिल में डाली जाती है हमारे दिल में दूसरे लोगों के लिए मोहबत है प्यार है इज़त है रिस्पेक्ट है उनके दिल में नफरत है अब बड़ी मुसिट है अब हम कुछ करनी सकते अब अगर नफरत को मिताना हो जैजिम मानने जिया आपके दिल में नफरत है मैं उसको नफरत सी मिता सकता हूंग जा मैं मतलब सो साल नवाद हूँ अगर इनके दिल में नफरत है ये मुझसे नफरत करते हूं मैं इनसे नफरत करूँगा नफरत कभी नहीं मिटेगी मगर अगर इनके दिल में नफरत है और मैं इनके पास चला गया मैं गले मिल गया का वह या बात क्या है इतने गुश्चे में क्यों हो नफरत क्यों है तोड़े सा प्यार दिखा दिया नफरत मिट जाएगी से गाते हैं